I know, तुम लोग title और thumbnail को देखके थोड़ा सा confused हो, but I hope video के end तक तुम्हारा ये confusion दूर हो जाएगा. Anyways, आप मेंसे ज़्यादा लोग को पता ही होगा कि 2019 से YouTube इंडिया में एक नया wave आया है second generation creators का, और उसके साथ उन लोगों ने अपना एक audience base भी create कर लिया है. अब ये जो audience base है, इसमें से कुछ लोग अपने आपको dank बताते है and first generation YouTubers के audience को norm भी समझते है. So ये चीज गलत है या सही, इसे के बारे में आज बहुत कुछ discuss करने वाले है. So, let's start. सबसे पहले बात कर लेते हैं first generation YouTubers के audience के बारे में. देखो ये जो audience है, इसमें से जाहता लोग बड़े-बड़े YouTubers को ही देखते है and इनके लिए YouTube सिर्फ आशरीष, बीवी और कैडी थे ही limited है. Now, don't get me wrong, but first generation YouTubers का audience base कुछ जाधा ही toxic है second generation वालों से. First generation YouTubers के audience पोड़े इंडिया में फैली हुई है and reach भी बहुत जाधा है. लगा सकते हो कि कोई भी second generation YouTuber ने आज तक million का mark cross नहीं किया है. So, ये जो audience base है, इसमें से कुछ पार्ट अपने आपको dank and superior समझते है. They think second gen YouTubers are really underrated and deserve more subscribers than first gen YouTubers. According to them, dank बंदों का humor better है, वो लोग criticism को accept करते है and most importantly, वो intellectual बनते फिरते है. See, ये बाते काई पर लिखे नहीं है, मैंने बस इन चीजों को last 3 महीने से observe किया है, तो अगर मैंने कुछ गलत बोल दिया हो, तो तुम लोग मुझे comments में ज़रूर बता सकते हो. Okay, so बाते ही वीडियो के मेन पार्ट पे, यहां मैं बताना वाला हूँ second gen audience के कुछ problems के बारे में, तो ध्यान से सुनना, और हाँ, जिन लोग के बारे में मैं बात करने वाला हूँ, वो पूड़ा का पूड़ा second gen audience नहीं है, लेकिन जहाता लोग ऐसे ही है, okay, so सबसे पहला problem यह है कि जहाता dank बंदे first gen YouTubers के followers को normy समझते है, for example, अगर कोई कैरी मिनाटी देखता है तो वो normy है, अगर कोई ट्रिगर इंसान देखता है, तो वो 12 साल का बच्छा है, नहीं, seriously, please stop this, अगर तुम सोचते हो, को तुम धैंक डिशु को देखता हो, तो तुम superior हो, अगर कोई कैरी को देखता है, तो वो inferior है, please, ऐसा सूचना बंद कर दो, ऐसा नहीं होता, क्यूंकि तुमको समझना पड़ेगा कि इंडिया में बहुत अलग-अलग levels में audience है, सबका taste अलग-अलग होता है, तो तुम किसी को कोई चीज ठूस नहीं सकते, कि ले भाई, टैंक रिशु दे नहीं आएगा, और मैंने ऐसे भी लोगों को देखा है कि कैरी या ट्रिगर इंसान को बोलते है कि यह लोग unfunny है, not gonna lie, मैंने भी जब second generation YouTubers को देखना start किया था, तो मुझको भी लगता था कि कैरी unfunny है, इसके वीडियो के ओपर लोग हस कैसे देते है, लेकिन मैं बहुत ग बनाया था, मुझे Instagram में बहुत लोगों ने बोला कि इसके उपर क्यों बना रहा है, यह normie है, unfunny है, 12 साल की audience है, reaction वीडियो देके हसते है, etc, etc, बड़ उसके 2-3 महीने बाद, जब Fing और Captain India ने Trigger इंसान के साथ कोलाब कर लिया, तब वही सेम बन दे, Trigger इंसान को support करने वो लोग उसको criticism के जगा hate समझने लगते है, जैसे थगेश के case में हुआ था, थगेश को बहुत hate मिली थी, मैंने पहले भी कहा था, toxic fans हर जगा होते है, तुम लोग को यह समझना होगा कि जब कोई second-gen YouTuber किसी बड़े YouTuber को बर roast बनाता है, तो वो से मजा के लिए होता है, सच जब उसने कैरी के नए rap को appreciate किया, तो वो लोग confused हो गया है, according to me, हम लोग को यह dank और normie वाला चीज छोड़ देना चाहिए, क्यूंकि इससे कोई फ़रक नहीं पड़ता, जिसको जो पसंदे वो देखेगा, और लोगों का taste भी धीरे-धीरे develop होगा, मैं भी कोई एक दिन में पाई